ये गोबर गैस प्लांट का इनलेट है, मतलब यहाँ गोबर डाला जाता है। ये इनलेट वहीं बनाया गया है जहां पशु बांधे जाते हैं, मतलब गोबर उठाया और सीधा इनलेट में डाल दिया। इस दीवार के बाहर गोबर स्टोरेज टैंक है। इस टैंक में गैस बनती है और पाइप के माध्यम से अंदर चली जाती है और स्लरी बाहर निकल जाती है। इस गोबर गैस प्लांट को बनवाने वाले किसान को कितना फायदा हुआ, चलिए जानते हैं।
नमस्कार दोस्तों, Technical Farming में आपका फिर से स्वागत है। मेरे साथ हैं सरपंच चंद्रपाल, हरियाणा में खजूरी जाटी के फतेहाबाद जिले के रहने वाले हैं और ये खेत में घर बनाकर रहते हैं। इन्होंने गोबर गैस प्लांट अपने खेत में लगवाया है। इनका कहना है कि हर किसान जो खेत में रहता है उसे गोबर गैस प्लांट जरूर लगवाना चाहिए, क्योंकि सबके पास पशु तो होते ही हैं। ये गोबर गैस प्लांट कितने काम का है और इससे क्या लाभ हो रहा है, जानते हैं सरपंच चंद्रपाल जी से। नमस्कार चंद्रपाल जी, आपने जैसे ये गोबर गैस प्लांट अभी लगवाया कुछ समय पहले, लगवाने के बाद इससे कितना फायदा आपको हो रहा है?
नमस्कार जी, नमस्कार। हाँ जी, हाँ जी। सर इसका फ़ायदा ही फ़ायदा है, बहुत फ़ायदा इसका।
जैसे
जैसे ये मान के चलो कि ज़मींदारे में पशु तो रखने ही होते हैं, तो पशु है दस बारह, तो इसलिए हमने ये लगवा लिया कि खेतों में रह रहे हैं तो ये अपना पक्का है, ये पक्का बना रखा है हमने नोरा सा, ये गोबर यहाँ से उठाया और इसके अंदर डाल दिया। एक तो मेहनत मतलब लेबर की बचत है, तो ये डाल दिया। नंबर दो गैस, मतलब इतनी गैस जितनी घर पे जितनी ज़रूरत हो उतनी गैस हम यूज कर लेते हैं।
यानी कि इससे इतनी गैस आपको मिल जाती है घर के,
हाँ हाँ इतनी ये एक आर्थिक मतलब पैसों का भी बचत है। एक सिलेंडर महीने का लगता है तो मान के चलो आप सात सौ आठ सौ रुपये की ये बचत है। और एक ये मतलब इसकी जो सैलरी वो निकलती है तो वो खेत के अंदर वो काम करती है, तो फर्टिलाइज़र का यूज़ कम होता है।
यानी कि आपने ये लगवाने के बाद एक तो जो गोबर जो है मैनेजमेंट सही हो गई, आप यहाँ डालते हैं, पानी डालते हैं और वो वहाँ टैंक में चला जाता है और उससे जो स्लरी निकलती है वो आप सीधा पानी के साथ खेत,
हाँ बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया बात। टैंक टैंक में चला जाता है। हाँ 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 पानी पानी के साथ खेतों में हम चला देते हैं, तो फर्टिलाइज़र का भी वो यूरिया वगैरह का है वो भी खर्चा कम।
अच्छा, उससे
और ये है गैस पूरी पूरी
और, और गैस भी आपको, तो आपके घर की जो ज़रूरत है वो इस गैस से पूरी हो जाती है।
बिल्कुल पूरी होती है जी, बहुत पूरी होती है।
तो ये आपको इस पर कुछ सब्सिडी भी मिली?
फॉर्म वगैरह हमने भर रखे हैं, वो मिल जाएंगी। दो टैंक सब्सिडी बारह हज़ार रुपये बता रहे हैं, एक टैंक की चौबीस हज़ार है, दो टैंक है हमारे।
कितनी सब्सिडी है इस पर? दो टैंक की चौबीस हज़ार रुपये सब्सिडी।
हाँ चौबीस हज़ार खर्चा लगभग सर इसका लग गया, मान के चलो आप चूल्हे वगैरह पाइप कनेक्शन करवा के पिचपन हज़ार पिचपन एक हज़ार के आसपास।
कितना खर्चा आया है इसके दोनों? यानी कि दो गोबर गैस प्लांट है आपके, उसमें पचपन हज़ार रुपये।
हाँ पिचपन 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 हज़ार है, बढ़िया, मतलब बहुत टॉप क्लास बनवाया है ये।
तो सरपंच साहब, आप बाकी किसानों को क्या कहना चाहेंगे, क्योंकि आप एक किसान भी हैं और प्रतिनिधि भी हैं, जनप्रतिनिधि, और आपने एक उदाहरण पेश किया है अपने खेत में गोबर गैस प्लांट लगवाकर। किसानों को आप क्या कहना चाहेंगे?
किसानों को मैं यही कहना चाहता हूँ कि ये ज़्यादा से ज़्यादा लगवाएं, बहुत अच्छा बेनिफिट है, बहुत ही अच्छी चीज़ है, बहुत फ़ायदे ही फ़ायदे हैं।
यानी कि इसके फायदे,
एक तो घर की जो गैस है वो ज़रूरत पूरी होती है, वो खर्चा बचता है। दूसरी ये खाद वाली और एक गोबर की जो मैनेजमेंट है, ये मेहनत कम होती है।
तो यानी कि
फ़ायदे ही फ़ायदे हैं, ये लगवाना चाहिए किसान को।
तो अभी तक जो किसानों का रुझान इसकी तरफ कम है, तो आप क्योंकि सरपंच हैं, आप जनप्रतिनिधि भी हैं, बाकी लोगों से मिलते हैं।
नहीं, बाकी लोग यहाँ आते हैं, देखते हैं, देखने के बाद यही कहते हैं कि हम बनवाएंगे। लोगों में कई प्रकार की शंका रहती है, नहीं भाई ये चीज़ कामयाब है या नहीं है। तो आज की जो टेक्निकल के हिसाब से ये बनता है ना, उसके हिसाब से बहुत अच्छा कामयाब है, बहुत बढ़िया कामयाब है।
तो दोस्तों, जैसा सरपंच चंद्रपाल जी ने बताया कि गोबर गैस प्लांट लगवाने के बाद गोबर की मैनेजमेंट में सुविधा हो गई है, स्लरी जो मिलती है उससे खाद की पूर्ति हो जाती है, रासायनिक खाद कम डालना पड़ता है, और सबसे बड़ी बात कि इन्हें गैस मिलती है, उसके घर की रसोई की जरूरत पूरी होती है, और साथ में पशुओं की चाट को गर्म करने में भी ये गैस का ही प्रयोग कर रहे हैं, वो भी इनका जो है खर्चा लकड़ी का और वो बच जाता है। तो इस तरह से खेत में रहने वाले किसान को कम खर्च में तीन लाभ हो रहे हैं और इसलिए हर पशुपालक को ये गोबर गैस प्लांट लगवाना चाहिए। इससे एनर्जी मिलेगी और बहुत सा लाभ होगा। हमारी कोशिश है कि किसानों का लाभ हो, उनका खर्चा कम हो, ताकि उनकी आय में वृद्धि हो। नमस्कार, जय हिंद।
अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।